देखिए, हमने यहाँ पे 12 वीडियो कर लिए हैं जिसके अंदर काफ़ी सारे पेपर हमने हल किए हैं। अगर आप अपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट पर जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि पुराने पेपर काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं। तो आज हम पेपर करेंगे प्रयोगशाला सहायक 2018 का, 3 फरवरी 2019 में एग्जाम हुआ था। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है, सही युग्म सुमेलित कीजिए। तो देखिए, सबसे पहले दे रखा है जसनाथ जी। तो जसनाथ जी आप सभी को पता होगा, कतरिया सर बीकानेर। शीतला माता आप सभी को पता है जयपुर। जाम्भोजी मुकाम, फिर बचा जीण माता, तो ये रेवासा सीकर, यानी 4 2 3 1, तो 4 2 3 1, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। दूसरा जो प्रश्न है वो देखिए, कौन से क्षेत्र में चैत शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? तो यानी गुलाबी गणगौर कहाँ मनाई जाती है, यही आपको याद रखना था। तो ये थे नाथद्वारा में। अगला जो प्रश्न है, संत पीर शाह अली तुकनगिरी ने 400 साल पहले मेवाड़ के किस ख्याल की रचना की थी? मेवाड़ में किस ख्याल की रचना की थी, उस ख्याल का नाम आपको बताना है। तो ये थी तुर्रा कलंगी ख्याल। ठीक है, अगला जो प्रश्न है, राजस्थान का मंदिर सही सुमेलित है, इसमें से एक सही है, वही हमें चूज करना है। तो देखिए, करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में स्थित है। राजस्थान में अजमेर के विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था? तो ये आप सभी को पता होना चाहिए, वहां का जो मुख्यमंत्री था हरिबाबू उपाध्याय। अगला प्रश्न है, कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? तो कोटा में जब विद्रोह हुआ था उस समय वहां का नेता जयदयाल था। अगला प्रश्न देखिए, बागोर भीलवाड़ा जिले की खालिस्तान नदी के कांठे पर स्थित है। बागोर कहाँ पर स्थित है और किस नदी पे? तो ये भीलवाड़ा में है। और नदी कौन सी है? देखिए, नदी है कोठारी नदी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मेनाल में सुहवेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किस चौहान शासक ने करवाया था? तो शिव मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो वो थे पृथ्वीराज द्वितीय। अगला जो प्रश्न है, मंडोर के प्रतिहारों के इतिहास की जानकारी कौन सा अभिलेख देता है? तो मंडोर के प्रतिहार के इतिहास की जानकारी गटियाला अभिलेख से मिलती है। कौन से शासक ने अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए थे?
तो ये है रणथंभौर के राव सुरजन हाड़ा। अगला जो प्रश्न है, हवा महल की पहली मंजिल, देखिए ये प्रश्न काफ़ी बार रिपीट होता है, पहली मंजिल का नाम क्या है? तो ये देखिएगा, पहली मंजिल का नाम प्रताप मंदिर है। अगला प्रश्न देखिए, अफीम से संबंधित रॉयल कमीशन किस वर्ष में राजस्थान में आया था? तो ये था अठारह सौ तिरानवे में। बेगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये राम नारायण चौधरी ने नेतृत्व किया था। भगत आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो ये प्रारंभ करने वाले थे गुरु गोविंद गिरी। देखिए इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा क्योंकि जो पुराने प्रश्न है वही रिपीट होते हैं। मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीनीकरण के लिए तैयार था? तो देखिए इसमें से कौन सा राज्य था? तो ये था धौलपुर। मई उन्नीस सौ सैंतालीस को कालीबाई अपने अध्यापक को मुक्त कराने के लिए पुलिस की गोलियों द्वारा भून दी गई, तो वो किस जिले की थी? तो ये आप सभी को पता होगा, डूंगरपुर। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला कौन थी? देखिए मैंने अभी बोला था काफ़ी बार रिपीट होते हैं इस तरह के प्रश्न, तो इस तरह के प्रश्न को आपको ज़्यादा पढ़ना है। तो ये थी अंजना देवी चौधरी। अगला प्रश्न देखिए, किस गढ़ को धारा धारगढ़ के नाम से भी जाना जाता है? तो ये है चौमुहा गढ़। चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? तो यह है आभानेरी में। राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य ने अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में सम्मिलित हुए थे? तो ये कौन थे? पीपा जी। ये प्रश्न भी काफी बार रिपीट होता है। लोक देवता गोगा जी के थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे पाए जाते हैं? तो ये आप सभी को पता है, खेजड़ी के नीचे पाए जाते हैं। कुदरत सिंह को किस हस्तकला में महारत के लिए पद्मश्री से अलंकृत किया गया था? ये प्रश्न काफी बार रिपीट हुआ है। तो देखिए ये मीनाकारी कला के लिए इन्हें पद्मश्री मिला था। मोहम्मद शाह और साहिब राम किस राजस्थानी चित्रकला शैली के लिए प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो देखिए ये संबंधित थे जयपुर से। अगला जो प्रश्न है, दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में पाई जाती थी? ये भी काफी बार रिपीट होता है। तो इसका सही आंसर होगा ढूंढाड़ी।
अगला जो प्रश्न है, देखिए स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 के अनुसार राजस्थान में पंजीकृत वन क्षेत्र का कौन सा प्रतिशत आरक्षित श्रेणी के अंतर्गत आता है? ये प्रश्न हमने पिछले वीडियोस में भी किया था, अड़तीस पॉइंट ग्यारह। ठीक है, इस तरह के प्रश्न काफ़ी बार रिपीट होते हैं। अगला जो प्रश्न है, शेरगढ़ वन्य जीव क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो ये आप सभी को पता होगा, बारां में। अगला जो प्रश्न है वो बहुत ही सिंपल है, हरे सोने के नाम से जाने जाने वाला वृक्ष है, तो ये है बांस। ओजोन दिवस मनाया जाता है, तो ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को। थार मरुस्थल से प्रभावित क्षेत्रफल और जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो देखिए क्षेत्रफल की अगर बात करें तो इकसठ प्रतिशत और जनसंख्या लगभग चालीस प्रतिशत, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला जो प्रश्न है, राजस्थानी ऊंट का वैज्ञानिक नाम है, तो वैज्ञानिक नाम आपको बताना है ऊंट का, तो यह है कैमेलस ड्रोमेडेरियस, ऑप्शन ए सही होगा। अगला जो प्रश्न है, स्थिरता के साथ विकास और आत्मनिर्भरता किस योजना का लक्ष्य था? तो ये पंचवर्षीय योजना का प्रश्न है, तो चतुर्थ पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य यही रखा गया था। अगला प्रश्न देखिए, सोम, कमला और अंबा सिंचाई परियोजना स्थित है, किस जिले में स्थित है? तो यह है डूंगरपुर में। हनुमानगढ़ और चूरू जिले के लिए जल का स्रोत है, तो देखिए जल का स्रोत यहाँ पे पूछा है हनुमानगढ़ और चूरू जिले के लिए, तो ये आईजीएनपी की बात हो रही है यहाँ पे, चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर जो कि हनुमानगढ़ और चूरू जिले में जाती है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न राजमार्गों में से कौन सा राजस्थान में अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है? तो यह है एन एच नवासी। अगला प्रश्न देखिए, किस खनिज के उत्पादन में राजस्थान को सॉरी राजस्थान का भारत में पहला स्थान है? पहला स्थान पूछा है, तो यह है फेल्सपार में। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला जो प्रश्न है, सही सुमेलित नहीं है, नहीं पूछा है, तो इसमें से जो गलत है वो हमें छांटना है। तो देखिए इसमें नदियां दे रखी है, तो यहाँ पे डूंगरपुर में बाणगंगा और मोरेल नदी में से एक गलत है, तो ये सुमेलित नहीं है। चलिए अगला प्रश्न, कोपेन वर्गीकरण के आधार पर डूंगरपुर जिले में कौन सी जलवायु है? तो देखिए डूंगरपुर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ए डब्ल्यू जलवायु होगी। निम्न में से किस जिले में वार्षिक वर्षा में अधिकतम विषमता पाई जाती है? तो ये आप सभी को पता होगा, जैसलमेर।
अगला जो प्रश्न है, सर्वाधिक क्षेत्र पर कौन सी मृदा पाई जाती है? यहाँ पे सर्वाधिक मृदा की बात हो रही है, तो देखिए एरिडोसोल और एंटीसोल, ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। अब देखिए ये 2017-18 के हिसाब से पूछा है, आपको वर्तमान के हिसाब से याद रखना है। राजस्थान में राष्ट्रीय बागवानी मिशन के लिए चयनित जिलों की संख्या है, कितने जिले चयनित किए गए थे? चौबीस। कौन सी नदी कामधेनु नदी भी कहलाती है? तो ये आप सभी को पता होगा, चंबल। अगला जो प्रश्न है, राजस्थान में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक है कौन सा जिला? तो ये है गंगानगर। अगला जो प्रश्न है देखिए, रेड क्लिफ रेखा का राजस्थान में विस्तार है कहाँ से कहाँ तक? तो यह है हिंदूमलकोट गंगानगर से बाखासर बाड़मेर तक। अगला जो प्रश्न है, राजस्थान का देशांतरीय विस्तार कितना है? यह है उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी, ऑप्शन ए सही होगा। शेर पर्वत चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो ये प्रश्न भी रिपीट हो चुका है, ये दोनों प्रश्न काफ़ी बार रिपीट होते हैं। तो शेर पर्वत चोटी की जो ऊंचाई है वो है पंद्रह सौ सतानवे मीटर। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान के निम्न जिलों में एक जिले में अरावली पहाड़ी का विस्तार नहीं है, नहीं पूछा है, तो ये आपको पता होना चाहिए, जालोर में अरावली पहाड़ी का विस्तार नहीं है। फुलवारी की नाल स्थित है, तो ये आप सभी को पता होगा, सिंपल सा प्रश्न है, उदयपुर में। अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित नहीं है पूछा है, कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए नदी दे रखी है और उनके पुराने नाम दे रखे हैं, ठीक है, या फिर उनसे संबंध पूछा है। घग्गर को मर्त नदी, भोराट पठार है, नागपानी अरावली दर्रा और शेर अरावली की चोटी है। तो नागपानी क्या है? अरावली का दर्रा नहीं है, ठीक है। देखिए अगला जो पेपर है कृषि पर्यवेक्षक 2018 का 3 मार्च 2019 को एग्जाम हुआ था, इसके जीके के प्रश्न हम करेंगे। चलिए जो पहला प्रश्न है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए पहला प्रश्न, राजस्थान के किन जिलों में किन्नू का अधिकतम उत्पादन होता है? तो आप सभी को पता होगा गंगानगर व हनुमानगढ़ में सर्वाधिक उत्पादन होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न है, राजस्थान में अनार की कौन सी बहार सबसे उपयुक्त है? कौन सी बहार सबसे उपयुक्त है? तो ये देखिए मृग बहार। देखिए ये प्रश्न काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। पद्म श्री कृपाल सिंह शेखावत का संबंध है, तो इनका संबंध ब्लू पोटरी से है।
अगला प्रश्न देखिए, राजकुमार अजीत सिंह को जोधपुर का राज्य पुनः दिलाने में किस का योगदान सर्वाधिक रहा था? तो ये देखिए, दुर्गादास राठौड़ का सर्वाधिक योगदान यहाँ पे रहा था। राजस्थान की अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों से होती है? तो ये आप सभी को पता है, दक्षिणी पश्चिमी हवाएं। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा नृत्य जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है? तो यह है अग्नि नृत्य। राजस्थान के किस शहर में होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है? तो यह है बीकानेर। राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो ये आप सभी को पता है, बिजोलिया में। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द सर्वप्रथम किसने प्रयुक्त किया था? तो ये आप सभी को पता है, अब्राहम ग्रियर्सन ने। राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1975 में। अगला प्रश्न देखिए, संत गुण सागर नाममाला किस संत द्वारा रचित है? उनके नाम आपको बताने हैं, तो दादू के द्वारा रचित है। अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित कीजिए। सुमेलित करना है यहाँ पे, नदी का नाम दे रखा है और उद्गम स्थल दे रखा है। तो लूणी नदी कहाँ से निकलती है? नाग पहाड़ी से। बेड़स कहाँ से निकलती है? गोगुंदा पहाड़ियों से। सोम नदी की अगर हम बात करें तो ये निकलती है बीछामेड़ा पहाड़ियों से। माही नदी की अगर हम बात करें तो ये विंध्याचल पहाड़ियों से निकलती है। यानी तीन एक चार दो, तीन एक चार दो ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, एकलिंग महात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? तो ये लिखा गया है संस्कृत में। अगला प्रश्न, बीजा माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएं हैं? ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये सांसी जनजाति की शाखाएं हैं। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी झील जग मंदिर और जग निवास के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है पिछोला झील। पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण निम्न में से कौन सा है? तो जो पुरुष पहनते हैं वो क्या है? मुर्किया।
अगला प्रश्न देखिए, चूप नामक आभूषण का संबंध है, तो ये आप सभी को पता होना चाहिए दांत से। गमेती किस जनजाति के लोगों के नेता होता है? तो गमेती भीलों का नेता होता है। अगला प्रश्न देखिए, कटारगढ़ राजस्थान के किस जी सॉरी किस किले का निवास क्षेत्र है? कटारगढ़, ये प्रश्न भी काफ़ी बार रिपीट हुआ है, तो ये कुंभलगढ़ में स्थित है। केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्था स्थित है। तो ये काजरी की यहाँ पे बात हो रही है, तो ये जोधपुर में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये गायन से संबंधित है। अब अगला जो प्रश्न है इसमें असंगत हमें छांटना है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऊंट महोत्सव, जो कि जैसलमेर में दे रखा है, ये असंगत है। अगला प्रश्न देखिए, उड़न गिलहरी पाई जाती है, तो ये आप सभी को पता होगा सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य में। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान के लांगुरिया गीतों का संबंध है, तो ये है केला देवी। बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो बाला किला कहाँ पर स्थित है? तो ये है अलवर में। अगला प्रश्न देखिए, चंद्रभागा मेला राजस्थान के किस जिले में आयोजित होता है? तो ये आप सभी को पता है जालोर में। राष्ट्रीय स्तर का सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है, तो ये है सेवर भरतपुर में। देखिए अगला जो पेपर है वो है कनिष्ठ अनुदेशक फीटर 2019 का, 23 मार्च 2019 में एग्जाम हुआ था। इसके जो जीके के प्रश्न है वो हम देखेंगे। चलिए जो पहला प्रश्न है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। कौन सी लोक संगीत नृत्य शैली केवल मात्र जयपुर से संबंधित है? तो ये है तमाशा। अगला प्रश्न देखिए, खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक देवता का प्रतीक है? तो ये आप सभी को पता है गोगा जी। किस राजपूत चित्रकला शैली में नारियों और रानियों को शिकार करते हुए चित्रित किया गया है? तो यह है कोटा शैली। भर्तृहरि मेला किस जिले में आयोजित होता है? तो ये आप सभी को पता है अलवर में।
अगला प्रश्न देखिए, किस राज्य के शासक को राजस्थान संघ का राज प्रमुख बनाया गया था? तो राजस्थान संघ का राज प्रमुख कोटा के शासक को बनाया गया था। वह स्थान जहां कालीबाई शहीद हुई थी, तो ये आप सभी को पता होगा, रास्तापाल। राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? गुरुमुख निहाल सिंह है। तिलवाड़ा पशु मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित किया जाता है? तो यह है मल्लीनाथ जी के स्मृति में। हमीर रासो का लेखक कौन है? तो हमीर रासो के लेखक है जोधराज। राजस्थान के कौन से शासक को विद्वानों ने हिंदू पथ कहा है? तो ये किसे कहा था? राणा सांगा को। अगला प्रश्न है, आहड़ का उत्खनन कार्य किसके नेतृत्व में निष्पादित हुआ है? तो यह है सांकलिया, इनके निर्देशन में आहड़ का उत्खनन कार्य संपादित हुआ था। कौन सा पर्यटक स्थल कोटा जिले में स्थित नहीं है? तो ये आपको बताना है। तो ये है नवल सागर। अगला प्रश्न देखिए, साधु सीताराम राजस्थान के किस आंदोलन से जुड़े हुए हैं? देखिए ये बिजोलिया से जुड़े हुए थे। जुलाई 1921 में मोतीलाल तेजावत ने किस स्थान पर भील आंदोलन छेड़ा था? तो ये देखिए काफी बार पूछा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, झाड़ोल में। देखिए अगला जो प्रश्न है, 2012 में साकर खान को 2012 में किस लोकवाद्य में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो देखिए इन्हें कामायचा के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था। देखिए ये काफ़ी बार रिपीट हो रहा है प्रश्न, तो इसका सही आंसर आप सभी को पता है जयदयाल। तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता की भक्ति में किया जाता है? ये आप सभी को पता है रामदेव जी। हल्दीघाटी के युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप ने मुगलों के विरुद्ध कहाँ से प्रतिरोध जारी रखा था? तो ये है चावंड। राणा सांगा के उस सहयोगी का नाम बताइए जो खानवा युद्ध के नाजुक पड़ाव पर अपना समर्थन वापस ले लिया था। तो ये सलहदी तंवर। कौन सा शिलालेख प्रतिहारों का इतिहास बताता है? ये काफी बार रिपीट हुआ है प्रश्न, तो यह है मंडोर शिलालेख।
अगला प्रश्न देखिए, झेला जमेला पिपल पत्रा अगोटिया शरीर के किस अंग के आभूषण है? तो ये सभी आभूषण कान के हैं। जैत सागर तालाब कहाँ स्थित है? तो ये है बूंदी में। राजस्थान की पहली महिला पायलट कौन थी? नम्रता भट्ट। किस दुर्ग को सबसे ऊंचा भाग मीरान साहब की दरगाह कहलाता है? तो ये देखिए तारागढ़ अजमेर का सबसे ऊंचा जो भाग है वो मीरान साहब की दरगाह कहलाता है। जगत शिरोमणि मंदिर किस दुर्ग के उत्तर पश्चिम में स्थित है? तो यह है आमेर दुर्ग। अगला प्रश्न देखिए, अरावली पहाड़ियों में सालर वृक्ष किस ऊंचाई पर मिलते हैं? ये भी काफी बार रिपीट होता है प्रश्न। तो देखिए साढ़े चार सौ मीटर से अधिक ऊंचाइयों पर ये मिलते हैं सालर वृक्ष। कौन सा पेड़ गोंद का अच्छा स्रोत है? तो देखिए सालर वृक्ष गोंद का अच्छा स्रोत है। 2017 की जो वन रिपोर्ट है उसके अनुसार कौन से जिले में राजस्थान में सर्वाधिक झाड़ी क्षेत्र पाया जाता है? तो देखिए सर्वाधिक झाड़ी क्षेत्र पाली जिले में पाया जाता है। कौन सा खनिज सिंघाना के मदान कुदान क्षेत्र से निकलता है? तो ये तांबा यहाँ से निकाला जाता है। कोयला गुणवत्ता में श्रेष्ठ माना जाता है, किस प्रकार का जो कोयला है वो श्रेष्ठ माना जाता है? सर्वोत्तम किस्म यहाँ पे पूछी है, तो यह है एंथ्रेसाइट। अगला जो प्रश्न है, सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारां राष्ट्रीय राजमार्ग का नया नंबर क्या है? तो यह है एन एच सत्ताईस। राजस्थान में European Union state partnership programme जिस जिले सॉरी जिस क्षेत्र में कार्यरत है वह है, तो ये जल प्रबंधन में कार्यरत है। कौन से जिलों में नर्मदा घाटी परियोजना से जल प्राप्त होता है? तो नर्मदा घाटी परियोजना से जालोर व बाड़मेर में जल प्राप्त होता है। गांधी सागर बांध की ऊंचाई कितनी है? तो गांधी सागर बांध की ऊंचाई है बासठ मीटर। अगला प्रश्न देखिए, बकरी की नस्ल है, बकरी की नस्ल यहाँ पे पूछी है, इनमें से कौन सी है? तो यह है मारवाड़ी।
अगला प्रश्न देखिए, तीस वर्ष से अधिक समय अवधि की औसत वायुमंडलीय दशाओं को कहते हैं, क्या कहते हैं? जलवायु कहते हैं। 2015-16 में मक्का की सर्वाधिक उत्पादकता रही है, सर्वाधिक उत्पादकता किस जिले में रही है ये हमें बताना है। तो ये बूंदी जिले में रही है। ओजोन दिवस देखिए मैंने पहले बताया था 16 सितंबर। अगला जो प्रश्न है, कौन सा शहर शुगर मिल से होने वाले प्रदूषण से ग्रसित है? तो ये काफ़ी बार रिपीट हो चुका है, गंगानगर। कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य धौलपुर में स्थित है? तो धौलपुर में जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वो है केसरबाग। अगला प्रश्न देखिए, वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार कौन से जिले में द्वितीय सर्वाधिक वन क्षेत्र मिलता है? तो ये है अलवर में। मोठा पादप प्रजाति किस वास का वर्ग है? तो देखिए यह है जलवास। अगला प्रश्न देखिए, केसरबाग वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो यह है धौलपुर में। कौन सा मृदाओं के द्वितीयक पोषण तत्वों का उदाहरण नहीं है? नहीं पूछा है हमसे। देखिए अगला जो प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है, राजस्थान के चूरू जिले में कोपेन वर्गीकरण के अनुसार किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो देखिए चूरू की अगर हम बात करें तो ये बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, थॉर्नथवेट के अनुसार कौन सी उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है? तो ये है ई ए डैश डी, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है। किस जिले में काली सिंध और चंबल नदी से मिलती है? जो काली सिंध नदी है वो चंबल नदी से कहाँ पर और कौन से जिले में मिलती है? तो यह है कोटा जिले में। कौन सी नदी यमुना में मिलती है? बाणगंगा नदी यमुना से मिलती है। बेणेश्वर माही नदी और खालिस्तान नदी का संगम है। तो देखिए किन तीन नदियों का संगम है, वो तीसरी नदी हमें बतानी है, बेणेश्वर, माही और सोम नदी का संगम है। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी चोटी की ऊंचाई 820 मीटर है? तो देखिए हर्षनाथ की ऊंचाई 820 मीटर।